20 साल से एकांगी जीवन जी रहा था युवक, नीव पढ़ते ही हुआ विवा, आकार लेते ही वंश की प्राप्ती जिस मिस्त्री ने नीव डाली थी, शादी के 10 साल बाद उसे भी मिली संतान बंजन दमीन उगल रही, कुछ खाली रूपी सोना कहते हैं मन में विश्वास हो, तो बंजन जमीन भी सोना उगलने लगती है व्यक्ती रंग से राजा बन जाता है, जीवन में सुक, यश्कीर्ती, व्यभाव मान सम्मान, हर मनो कामना पूर्ण हो जाती है ऐसा ही मद्धिप्रदेश के कटनी जिले की बरही के सिधे साधे यूवक संदीप अकरवाल के साथ हुआ संदीप आर्थिक तंगी से जूच रहे थे, कभी हजार रुपे के लिए मोहताज रहते थे आर्थिक तंगी के चलते पत्नी ने भी साथ छोड़ दिया सोला वर्ष पूर्व माने भी अलविदा कह दिया था एकांगी जीवन जी रहे संदीप की किस्मत धाई एकर बंजर विरान जमीन के टुकडे ने सवार दी जी हां मन में मादुर्गा के प्रती अटूट विश्वास था जिनकी कृपा से आज उनके पास सब कुछ है धन, दौलत, शोहरत, मान सम्मान और खुश हाल परिवार भी इसी खुश हाली से खुश होकर दिल से दिल खोल कर उन्होंने मादुर्गा का विशाल, भव्वे और दिव्वे मंदिर का निर्मान कराया बताएं आपकी क्या भावना रहीं अब आप क्या सोच रहेंगी जिन्दी मुटार तरहा तो आते ही रहते हैं स्रीगुर्दय भगवान की कपा से मंदिर के निर्मान हो गया है बस इससे ज़्यादा और कुछ अभिलासा मेरी नहीं पच्ची क्या ये सही बात है कि आप एकांगी जीवन जी रहे थे इस मंदिर के नियु रखने के साथ ही आपका जीवन निहाल हो गया मादुर्गा का ये मंदिर रंग से राजा बनाने एकांगी जीवन से सामाजिक जीवन में प्रवेश कराने वंशप्राप्त करने का अब केंद्र बन गया है सुमेरु पीट काशिपूरी से पहुँचे शंकरचारे ने मादुर्गा के इस मंदिर का नाम सिध्धी दातरी मापूर्णेश्वरी देवी किया है जो हर मुराद को पूर्ण करने वाली है काशिपुरी सुमेरु पीट के शंक्रचार जी महराज ने टाइम एड से चर्चा करती हुए संदेश दिया कि जो भी सच्चे मन से एक साल तक मादुर्गा पूर्णेश्वरी देवी की अराधना करेगा उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी मतब्रदेश के कट्टी जिले का एक ऐसा मंदिर मादुर्गा का मंदिर जो सिर्फ ना सिर्फ धार्मिक आस्ठा का केंद्र है बलकि यह एकांकी जीवन से परिवारिक जीवन में प्रवेश करने का स्वरूप है साथ ही सुख सम्रिद्धी का केंद्र भी है यह मंदिर मंदिर की नियुके सुभारंब से ही जिस मंदिर का निर्मार जिनों ने कराये संदीप अगरवाल जी ने उनका विवाह हुआ बंस की प्राप्ति हुई इतनी कहानी नहीं इस मंदिर में जिस मिस्त्री ने काम किया उसके दस बर्स तक कोई संतान नहीं थी उस मिस्त्री को भी संतान की प्राप्त हुई जिससे यह हैस्ता का केंद्र बना हुआ है आज हमारे भीच कासी पुरी सुमेर पीठ के महराज श्री संक्राचार जी महराज यहां पधारे हुए हैं आसिरवात देने के लिए हम उनसे बात करेंगे आसिरवचन के लिए जी महराजी क्या संदेश देना चाहेंगे हम लोगों को मंदर अनादिकाल से अनन्तकाल तक आस्था शद्धा और उपाणिना था केंद्र रहां भारत करोड़ों वर्ष से शक्ति उपासत रहां अजीद भोग्या बसुंधरा बसुंधरा बीरों की भूमी है तो शरीर में जब तक शक्ति है और शक्ति महीं भी है तो शक्ति उपासना से प्राप्षिति आजाए शक्ति को साइंस की दिश्टी से देखे पुर्जा की रूप में उसको ब्यक्त करता है वेद पंच देव उपासना में शित जल पावक जंगन समीघा में अधित्यम गणानाथम रुद्रम चकेशवं पंच देवश्ट प्रकति तत्व के रूप में पंच देवताओं की उपासना का अधार है ऑदेव में उसकेश्टnaire में पंचों में से शकति की रूप में और उसक्ति का आधार आदीशक्ति से हमकर विसे रूप में उस हो शेट आ जो आधिशड़ा त्रणर करते हैं यम यम चंटते कामं तम तम प्राफ्षंत भूतले कुमान इस जयों said जो निष्ठा भक्ती दिन में अगर समय नहीं तो रात्री में ही अगर दुर्गा का हम संपुटिट पाठ करते हैं तो एक वर्ष के अंदर इच्छा बर्ही के ग्राम खन्ना में संदीप कॉलॉनी में संदीप अगरवाल ने चार साल पूर्व मंदिर की अधार शिला रखी निव पढ़ते ही 20 साल की एकांकी जीवन जी रहे संदीप का विवा मादुर्गा के चमतकार से लक्ष्मी रूपी आरती से हो गया मंदिर धीर धीर आकार ले रहा था फिर मा की कृपा हुई और संदीप को वैदिक नाम के वंश की प्राप्ती हुई वहीं एक मिस्तरी ऐसा था जिसका विवा दस साल पूर्व हुआ था उसकी संतान नहीं थी और नीव पढ़ते ही मा की कृपा से उसे भी संतान की प्राप्ती हो मंदिर निर्मान के साथ हुए चबतकार से आई खुशाली से खुशोकर संदीप ने मंदिर निर्मान में भविता लाने में जुड़ गए रंक से राज़ा बनाने का धार्मिक केंद्र बना माद दुर्गा का मंदिर जहां संदीप अगरवाल द्वारा इसे निर्मित कराया गया विशाल एवं भव्य मंदिर में माद दुर्गा की दिव्य प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा की गई इसके लिए देश के चारो दिशाओं से आए विदवान पुरोहितों द्वारा विधी विधान से प्राण प्रतिष्ठा की गई विशाल शोभायात्रा निकाली गई चसमें हाथों में कलश लिए महिलाएं युवतियां धार्मिक गंगा में डुपकी लगाते हुए जूमती हुई चल रही थी मुझसे कई एक वार उन्होंने मार्जर्शन लिया उस मार्जर्शन में मैंने जो उसे लगा धर्मानुकूर वो मैंने उन्हें बताया आज साथ दिनों से बाहर से आए हुए विद्वानों के द्वारा यहां पर मूर्टी प्रतिष्ठा की जो भी प्रतियाए है अन्ना मूर्टी प्रतिष्ठा के रूप में विराजमान हुई जिनका नाम पूर्णे सुरी देवी के नाम से आया है और पूर्णे सुरी देवी के नाम से सुप्रिशिद्ध होंगी अभी सद्गुर्देव भगवान ने भी नाम करण किया अस्ट नौदुर्गा सिद्ध दात्री मंदिर के नाम से उन्होंने नाम करण किया है लेकिन मैं ये ज़रूर संदेश देना चाहूँ नीव पढ़ते ही चमतकार, मालिक का विभा, पुत्र रतनी की प्राप्ती तो मिस्त्री को भी संतान की प्राप्ती हुई सोला वर्ष पूर्व बरहीनगर के सज्जन समाच से भी संदीप अगरवाल ने दुर्गा मंदिर का निर्मान कराने का संकल्प लिया था जिसका भूमी पूचन उनकी स्वर्गी मा सोना बाई अगरवाल के हातों सोला वर्ष पूर्व हो चुका था इसी बीच मा चल बसी और पहली पत्नी ने साथ छोड़ दिया तब से वे एकांगी जीवनची रहे थे चार साल पूर्व मंदिर निर्मान की अधार शिला रखते हुए संदीप का विभा लक्षमी रूपी आरती से संपन हुआ संदीप अगरवाल दिल खोल कर मंदिर को भवे बनाने में चुड़ गए इसी बीच पुत्र वैदिक का चन हुआ ये मा दुर्गा का ही चमतकार था इतना ही नहीं मंदिर निर्मान में जुटे एक मिस्त्री जिसकी शादी के दस साल हो चुके थे संतान नहीं हो रही थी मंदिर की निव बढ़ते ही मिस्त्री को भी पुत्र रतनी की प्राप्ती हुई करीब 22 वर्ज पूर्व संदीप अगरवाल की आर्थिक स्थितिय दैनी थी जिस जमीन में अब संदीप बस चुके हैं वे पूरी तरह बंजर विरान थी धाई एकर जमीन संदीप के नाम थी जिसमें उन्होंने महज 10 रुपए 15 रुपए फिट के हिसाब से बेशना प्रारंब किया और संकल्प लिया कि यहां दुर्गा जी का मंदिर भी बनाना है उस समय खरिदार भी बड़ी मुश्कल से मिलते थे दीरे धीरे ये कॉलोनी बन गई यहां की विक्रे हुई जमीन से मिले रुपय से संदीब जमीन खरीदते गए जिस जमीन को भी खरीदा वे बहमूले हो गई फिर होना क्या था मादुर्गा की कृपा से अब संदीब रंग से राजा बन गए जिनके पास अब किसी चीज की कमी नहीं है वे पूरी तरह से अब अपने जीवन से संतुष्ट हैं टाइम एट मध्यप्रदेश के लिए कटनी के पर ही से आनंद सराप की रिपोर्ट करना बिल्कुल न भूलें हमें हमेशा अंतिजार रहता है आपकी कमेंज का